हेलो फ्रेंड्स, मैं मोनिका, आपकी गार्डनर दोस्त। आज मैं आपसे बात करूँगी कुछ उन PLANTS के बारे में जो बारिश के मौसम में, वैसे तो देखिए बारिश के मौसम में हर जो प्लांट होता है वो बहुत ज़्यादा एंजॉय करता है, नाइट्रोजन मिलती है उनको, पानी मिलता है और पौधों की जो गमलों की जो मिट्टी होती है ना वो वॉश हो जाती है, लीच हो जाते हैं उसमें से सारे जो अनवांटेड सॉल्ट्स इकट्ठे हो जाते हैं साल भर में जो हम एक्स्ट्रा खाद देते रहते हैं। तो ये जो है बहुत अच्छी होती है बारिश पौधों के लिए। लेकिन कुछ ऐसे PLANTS होते हैं जो जब ज़्यादा बारिश होती है उनको एक दो बारिश तीन बारिश सही रहती है, बहुत दिन तक लगातार जो बारिश होती रहती है उससे उन PLANTS को बचाना ज़रूरी होता है, नहीं तो बारिश का फ़ायदा होने की बजाय उन PLANTS को नुकसान हो जाता है और वो PLANTS आपके हाथ से चले जाते हैं। तो आज उन PLANTS की हम बात करेंगे जिन PLANTS को हमें एक दो दिन तो रख सकते हैं हम, दो एक दो तीन बारिश या रुक रुक के जब बारिश आ रही है दो तीन दिन में एक बार चार दिन में तो चल सकता है, लेकिन जब लगातार बारिश आ रही हो तो उन PLANTS को हमें ये कोशिश करनी चाहिए कि आ, हम बारिश से बचाएँ और किसी कवर्ड बरामदे में रख दें ना, या ऐसी जगह उनके ऊपर कुछ पॉलीथीन का कवर बना दें ताकि हमारे पौधे बच सकें। सबसे पहले तो बात करते हैं हम सक्यूलेंट्स की। तो देखिए ये एक सक्यूलेंट्स में ये इचिवेरिया है, ये छोटी वैरायटी जो है एलोवेरा की, ये है मेरे पास। मैं सक्यूलेंट्स जितने मेरे पास हैं वो बताती हूँ। तो सक्यूलेंट्स का क्या होता है कि इनकी पत्तियों में फ्लैशी होती हैं, इनकी पत्तियों में पानी जो है वो स्टोर रहता है। तो पानी ऑलरेडी इनकी पत्तियों में अच्छा खासा है और इनको हम पड़ा रहने दें, अगर रखा रहने दें, अगर हम बारिश में ज़्यादा लगातार दस दिन से बारिश हो रही है, पाँच दिन से बारिश हो रही है तो, और वैसे भी अगर दो दो एक एक दिन ठहर के दो दो दिन, तो भी इनको जो है इनकी पत्तियों में ऑलरेडी पानी है तो जड़ें इनकी गल जाती हैं, पत्तियां भी गलने लग जाती हैं और आपके पौधे जो हैं वो मरने शुरू हो जाते हैं। तो इनको आप बारिश में एक बारिश तो इनको एंजॉय करने दें, वो भी ज़रूरी होती है इनके लिए। उसके बाद इनको आप कवर्ड जगह में रख दें ताकि इनकी जड़ें नहीं गलें। जड़ें छोड़ के इनकी पत्तियां भी गलने लग जाती हैं अगर ज़्यादा बारिश में ये पड़े रहते हैं, रखे रहते हैं। तो जितने भी आपके पास सक्यूलेंट्स हैं, देखिए जब हम सक्यूलेंट की बात करते हैं तो अडेनियम की बात करती हूँ। देखिए कितने खूबसूरत फ्लावर्स आ रहे हैं इसमें और बड़े अच्छे, ये देखिए सिंगल फ्लावर है लेकिन कितना सिंपल सा और इसमें शेड कितना प्यारा है, कितना खूबसूरत लग रहा है ये फूल जब भर जाता है ये पौधा तो और भी अच्छा लगता है। इसके देखिए ये कॉडेक्स होता है ना, स्वॉलन स्टेम होता है, स्टेम का बेस, इसमें इतना पानी इकट्ठा होता है। ये डेजर्ट में होते हैं तो एक दो बारिश से ही अपना साल भर का पानी इकट्ठा कर लेते हैं। तो इनको भी, अडेनियम्स को भी आप एक या दो बारिश एंजॉय करने दें, उसके बाद कवर्ड में रखें अगर आपके यहाँ बहुत ज़्यादा बारिश पड़ती है। हम जो है वो राजस्थान में रहते हैं, हमारे यहाँ इतनी बारिश नहीं पड़ती है और हमारी मिट्टी भी सैंडी है तो वो पानी होल्ड नहीं करती है। और मैं रिवर सैंड बना के शैलो गमले में लगाती हूँ और हमारे यहाँ तो बस चार पाँच दिन में एक दो बार बारिश हो गई, बहुत ज़्यादा नहीं होती है, तो मैं इसको रहने देती हूँ। अगर लगातार बारिश हो रही है तो आप इनको भी अंदर आपको रखना है, या आपके यहाँ की मिट्टी ज़्यादा सैंडी नहीं है, मिट्टी थोड़ी सी हार्ड है और आपने जो है वो पॉटिंग मिक्स वेल ड्रेनिंग बनाया तो भी रखेंगे। अब ये देखिए डोनट कैक्टस है, इसको यहाँ रखा था, इसकी जड़ें यहाँ से निकल गई। और बनी कैक्टस अभी दिखाया मैंने आपको। इन सब प्लांट्स को जो है इनको आपको कवर्ड में रख देना चाहिए। फिर देखिए कलांचू की बात करूँ, ये देसी वाला कलांचू है, इसकी पत्तियाँ भी फ्लैशी होती हैं। तो इनको भी, कलांचू को भी आप बहुत ज़्यादा पानी पड़ रहा है, मिट्टी आपकी बहुत ज़्यादा वेल ड्रेनिंग नहीं है, है ना, और लगातार पानी हो रहा है, तो इनको भी आप कोशिश करें, कोशिश क्या करें, इनको भी आप कवर्ड में ही करें। फिर देखिए ये पचीरा प्लांट है, इसको मनी ट्री भी कहते हैं। तो इसमें ये जो है वो स्टेम्स की ना ऐसे चोटी सी बनाई हुई आती है, ऐसे ब्रेडेड आते हैं, तो इसको भी आप जो है कवर्ड एरिया में बरामदे वगैरह में शिफ्ट कर दें। इनको क्या है कि जो मॉइस्चर एंजॉय करने दें जो एटमॉस्फेयर का है। ये नोलिना पाम है, इसमें भी वैसे तो देखिए इसको पानी कम चाहिए होता है, इसके भी ये नीचे स्वॉलन बेस है, इसमें पानी इकट्ठा रहता है, तो इसको पानी कम चाहिए है। लेकिन बा-, जब बारिश लगातार खूब दिन पड़ रही है तो इसको भी आप, अगर पौधा आपका बड़ा है, खिसका नहीं सकते हैं, तो आप क्या करें, नीचे से ऐसे बांध दें इसको और इसके मिट्टी को कवर कर दें, स्टेम पे पॉलीथीन को बांध के और चारों तरफ से ऐसे अम्ब्रेला जैसे कवर कर दें ताकि मिट्टी में पानी नहीं पड़े और पौधा बारिश को एंजॉय करता रहे। देखिए पत्तियों को तो बारिश बहुत अच्छी लगेगी, लेकिन जड़ें गलने का डर है, तो उसका एक उपाय ये है कि मिट्टी को ढक दो। देखिए इसकी मिट्टी इतनी जो है वो ड्राई रखती हूँ मैं, थोड़ी थोड़ी ड्राई साइड में, ताकि ये पौधा गलने नहीं पाए। तो इसलिए जो है पौधे जो हैं अगर आप कवर्ड में भी रखेंगे ना तो भी जो एटमॉस्फेयर का मॉइस्चर है या ये जो फुहारें आती हैं साइडों से आएंगी पौधे को, उसी को एंजॉय कर लेते हैं। अब ये देखिए कल्प वृक्ष है, कल्प वृक्ष का पौधा जो है वो घर में रखना बहुत अच्छा होता है। ये भी एक सक्यूलेंट होता है कल्प वृक्ष भी। अगर आपका किसी बड़े गमले में या बाहर रखा हुआ है तो वही पॉलीथीन से इसके गमले को कवर कर दें ताकि मिट्टी जो है वो गीली नहीं हो और पौधे को एंजॉय करने दे बारिश। और अगर उठा के रख सकते हैं तो कवर्ड में रख दीजिए। अब एग्लोनिमा जो है इनको अच्छी लगती है मिट्टी गीली और थोड़ी सी मॉइस्ट मिट्टी रहे, इनको पसंद है, लेकिन इनके भी स्टेम जो है ना फ्लैशी फ्लैशी केन जैसे होते हैं। लियो को भी देखिए पूरा इंटरेस्ट है ये सुनने में। तो वो उससे क्या है कि बहुत ज़्यादा बारिशें पड़े जा रही हैं तो आए जा रही है बारिश तो उससे इनके जो केन वाले सॉफ्ट सॉफ्ट स्टेम है, उनके गलने का डर रहता है। तो जब बहुत ज़्यादा बारिश पड़ती है तो इसको भी आपको थोड़ा सा कवर्ड जगह में रख देना चाहिए। इनको एंजॉय करने दें बारिश का मॉइस्चर, बारिश की फुहारें, थोड़ी थोड़ी फुहार इन पे पड़ती रहे, ऐसी जगह इनको रख दें। लेकिन मिट्टी जो है वो ज़्यादा गीली नहीं हो, वो इनको नुकसान करती है। हाँ, अगर जैसे मैं बार बार वही बोल रही हूँ, देखिए ऐसे फ्लैशी से स्टेम होते हैं जिनका गलने का डर रहता है, मिट्टी अच्छी सी वेल ड्रेनिंग होनी चाहिए इनकी। अगर नहीं है तो भी इनको छाया में आपको रखना पड़ेगा, और वैसे भी बारिश ज़्यादा पड़ रही है तो कवर्ड में इसको रख दें, वो आपके पौधे की हेल्थ के लिए बहुत अच्छा रहता है। फिर जितने भी बल्ब वाले PLANTS हैं, जैसे ये कैलेडियम है, अमेरिलिस है, है ना, आपके पास और भी जैसे डे लिली है, और भी बल्ब्स वाले PLANTS जो कई बार मुझे अभी याद भी नहीं आ रहे होंगे, तो बल्ब वाले जितने PLANTS हैं ना जो बल्ब से उगते हैं, उनको आप जो है वो शिफ्ट कर दें कवर्ड में। वही बार बार बोलती हूँ, बारिश ज़्यादा आ रही हो तो, क्योंकि ज़्यादा बारिश आने से बल्ब्स नीचे से गल जाएंगे। मिट्टी वेल ड्रेनिंग है नहीं है वो भी बहुत मैटर करता है। कई बार बारिश लगातार पड़े जा रही है तो आपकी वेल ड्रेनिंग मिट्टी भी क्या करे, वो सूखने का टाइम ही नहीं मिलता उसको। तो ऐसी टाइम में इनको आपको बरामदे वगैरह में शिफ्ट करें तो पौधे एंजॉय करेंगे ठंडक को और मॉइस्चर को, और आपकी जो पौधे की जड़ें हैं वो बची रहेंगी। जून में हमारे यहाँ तो इस टाइम बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होता है, पत्तियाँ जलने लग गई हैं पौधों की कई, तो वो जो अच्छा जैसे मैं ये लगातार बारिश हो रही है तो जैसे शुरू की एक बारिश पड़ गई, दो बारिश पड़ गई, ऐसी जो दो तीन बारिश शुरू की होती है ना, ये तो आपको सक्यूलेंट्स को भी एंजॉय करने देना चाहिए और उसके बाद उन्हें उठा के रख देना चाहिए, क्योंकि इन ये जो सक्यूलेंट और ये पौधे हैं ना, ये बने ही इसलिए हैं कि बस थोड़ी सी बारिश को ये एंजॉय करें और उससे ही इसकी जड़ों की सारी पूर्ति हो जाती है, और उसके बाद इनको जो है वो ज़्यादा बारिश में पड़े रहेंगे तो इनको गलना शुरू हो जाते हैं ये। जैसे मैंने पहले भी कहा है, तो ये देखिए ऐसे सूखने शुरू हो गई हैं कैलेडियम वगैरह की पत्तियाँ। इस बहुत बार गर्मी हमारे यहाँ ज़्यादा बढ़ जाती है तो ऐसे ही होता है कि पत्तियाँ वगैरह सूखने लग जाती हैं। पौधों का भी जो है ना, जून एंड आते आते इनका भी पेशेंस ख़त्म हो जाता है, बेचारे कितनी गर्मी को बर्दाश्त करें। इंसान तो फिर भी बैठ जाते हैं एसी पंखे कूलर में, ये बेचारे इनको बाहर रहना पड़ता है। फिर देखिए ये जो है यूफोरबिया प्लांट है, देखिए यूफोरबिया में भी एक सक्यूलेंट है, इसके जो स्टेम होते हैं ना वो फ्लैशी होते हैं, है ना, तो फ्लैशी स्टेम होते हैं तो उनमें पानी इकट्ठा होता है। बारिश ज़्यादा आती है तो इसके जो स्टेम होते हैं वो भी गल जाते हैं बारिश से, ज़्यादा बारिश आने से। तो बारिश में ये इसके लिए भी ये है कि दो चार बारिश एंजॉय कर लें, दो बारिश, एक बारिश एंजॉय कर लें, उसके बाद ज़्यादा बारिशें हैं तो इनको भी आप कलर कवर्ड एरिया में शिफ्ट कर दें। हमारे यहाँ देखिए राजस्थान में, जयपुर में ज़्यादा बारिश नहीं होती है तो यहाँ वाले राजस्थान के लोगों को इतनी ज़रूरत नहीं है कवर्ड में रखने की, लेकिन अगर हो सकता है यहाँ भी दो चार पाँच दिन लगातार पड़ने लग जाएँ तो कोशिश करें कि छज्जे वगैरह के नीचे या कहीं अपने पौधे को शिफ्ट कर दें। तो ये मैंने आप लोगों को कुछ PLANTS बताए जो कि बारिश के दिनों में इनको ज़्यादा बारिश नुकसान देती है तो इन्हें कवर्ड एरिया में रख देना चाहिए। तो बस अगर आपके पास भी ये PLANTS हैं इस तरह के तो अच्छा एक जो वो चंपा का प्लांट होता है ना, अगर ज़मीन में कोई पौधा लगा हुआ होता है तो क्या होता है, एक्स्ट्रा पानी नीचे चला जाता है तो उसमें हमें डरने की ज़रूरत नहीं होती है। अगर गमले में है तो चंपा के गमले को भी ऊपर से पॉलीथीन से आपको बाँध देना चाहिए। तो बस ये कुछ PLANTS मैंने आपको बताए। तो फ्रेंड्स, अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा हो तो इसे लाइक करिएगा, शेयर करिएगा और मेरे चैनल को सब्सक्राइब करिएगा। Okay friends, bye.